इंसान पहले समझते थे कि जमीन सपाट है, चप्ती है सबसे पहली बार अगर कोई इंसान ने ये साबित किया कि दुनिया बैजवी है, वो ऐसा फ्रांसिस ड्रेक सन पंद्रा सो सतातर, फिफ्टीन सेवंटी सेवन वेन इसेल अराउंड अर्थ जब समंदर पे सफर किये, दुनिया के गोल तब फ्रांसिस ड्रेक ने साबित किया कि दुनिया बैजवी है पुरान मजीद में इसका दिकर है 14 सो साल पहले पुरान में लातला फर्माते है सुर लुक्मान में, सुरान नम्बर 31, आयत नम्बर 29 में अलम्तरा अनलाहा, युली जुलेला फिन नहारी, युली जुनहारा फिन लेली अल्ला सुभाना वताला ने रात को धीरे धीरे, आहिस्ते आहिस्ते दिन में तबदील किया और दिन को धीरे धीरे, आहिस्ते आहिस्ते रात में तबदील किया ये दिन का रात और रात का दिन आहिस्ते आहिस्ते धीरे धीरे तबदील होना ये सबूत देता है कि दुनिया बैजवी है अगर दुनिया चप्टी और सपाट होती तो दिन फ़ुरण रात में तबदील होता और रात फ़ुरण दिन में तबदील होती اللہ تعالیٰ فرماتے सूर अजुमर में सुरा नमर 49 आयत नमर 5 में कि अरह सुभानाव ताला रात को दिन पे लपेटता है और दिन को रात पे लपेटता है कुरान में अर्बी लफ्स है कौवारा जिसके मानी लपेटना जिस तरीके से एक इनसान फेटा सिर पे लपेटता है उसी तरीके से अल्ला तला फरमाते है कि रात दिन पे लपेटी जाती है और दिन रात पे लपेटा जाता है ये दिन का रात और रात का दिन पे लपेटना उसी वक्त पॉसिबल है जब दुनिया बैजवी है अगर दुन्या चप्टी और सपाट होती तो ये मुम्किन ना होता पुरान मजीद में अल्ला ताला फर्माते है सुरे नाजियात में सुरा नम्बर 89 चप्टर 79 आयत नम्बर 30 में वाल अर्द बाद जालिका दहाहा और उसके बाद अर्बी लवज धुया से जिसके मानी है बैजा जिसके मानी है अंडा और हम जानते है कि दुनिया गोल है बैजवी है और हम यह भी जानते है आज कि दुनिया पूरे तरीके से गोल नहीं है वो उपर और नीचे से from the pores it is flattened उपर और नीचे से चपती है जिसे हम कहते हैं अंग्रेजी में geospherical in shape अर्जी बैजवी और ये लफ जो दहाहा है वो आम अंडे के लिए नहीं है आम बैजे के लिए नहीं है खुसूसन शुतुर मुर्ग के अंडे के लिए शुतुर मुर्ग के बैजे के लिए और जब हम देखते हैं शुतुर मुर्ग का बैज़ा अंडा is geospherical in shape अर्जी बैजवी के शकल में है आप सोच सकते हैं 1400 साल पहले इस किताब में लिखा है के ये जमीन ये धर्ती is geospherical in shape अर्जी बैजवी शकल में है